आप सबको जोहार और आप सबका स्वागत है शुक्रवार झारखंड संध्या समाचार में, जहां पर अब तक की बड़ी और प्रमुख खबरों पर हम लोग चर्चा करेंगे और यहां पर शुरुआत करते हैं पहली खबर से। पहली खबर यहां पर निकल कर आ रही है कोडरमा से, जहां पर जिला कांग्रेस कमेटी ने गुरुवार को झुमरी तिलैया स्थित स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के मुख्य शाखा के समीप विरोध प्रदर्शन किया। जिला अध्यक्ष भागीरथ पासवान के नेतृत्व में किए गए प्रदर्शन के दौरान केंद्र सरकार एवं सीबीआई के विरोध में नारेबाजी की गई। साथ ही चुनावी चंदे का पूरा हिसाब जल्द चुनाव आयोग को सौंपने की मांग भी उठाई है। जिला अध्यक्ष पासवान ने कहा है कि गत दिनों सर्वोच्च न्यायालय ने भाजपा सरकार की चुनावी बॉन्ड योजना को असंवैधानिक मानते हुए रोक लगा दिया है। अदालत ने भारतीय स्टेट बैंक को एक सीमित समय दिया है कि चुनावी चंदे को सार्वजनिक कर चुनाव आयोग को सौंपे। इस फैसले को देश भर में काले धन के खिलाफ निर्णायक कदम के तौर पर व्यापक स्वागत किया गया। इसके अलावा यहाँ पर अगली न्यूज निकल कर आ रही है सरायकेला से, जहां पर सीएम चंपई सोरेन ने सरायकेला को तीन सौ छप्पन करोड़ से अधिक की सौगात दी है। उन्होंने सर्वजन पेंशन योजना के तहत दो लाभुकों को स्वीकृति पत्र दिया। उज्जैनपुर से आंवला टांड और उज्जैनपुर से चमारू तक खरकाई एवं संजय नदी के तट पर एफ्लक्स बांध का निर्माण कार्य एवं भीमखांदा माइक्रो लिफ्ट भूमिगत पाइपलाइन सिंचाई योजना का शिलान्यास भी किया। मुख्यमंत्री ने कहा है कि सरकार की जन कल्याणकारी योजनाओं से लोग लाभान्वित हो रहे हैं। आदिवासी मूलवासी को उनका हक और अधिकार दिलाने के लिए सरकार जो है वो प्रतिबद्ध है। पढ़ाई के लिए रुपया कभी बाधा नहीं बनेगा। इसके अलावा यहाँ पर अगली न्यूज निकल कर आ रही है कि साहिबगंज जिले के भोगनाडीह स्टेडियम में माझी प्रगना बैसी के बैनर तले गुरुवार को आयोजित अन्याय यात्रा के बाद विधायक लोबिन हेम्ब्रम व झुमो कार्यकर्ताओं के बीच नोकझोंक हो गई। बताया जाता है कि बोरियो विधायक लोबिन हेम्ब्रम जब कार्यक्रम से लौट रहे थे तो झुमो प्रखंड कार्यालय के समीप झुमो कार्यकर्ताओं ने उनकी गाड़ी रोककर उनके साथ नोकझोंक की, उनकी गाड़ी का झंडा भी उतार दिया। साथ ही विरोध जताते हुए झुमो कार्यकर्ताओं ने विधायक लोबिन हेम्ब्रम से कहा है कि वह पार्टी से इस्तीफा दें, सरकार में रहकर सरकार से गद्दारी कर रहे हैं। उनकी गाड़ी के पीछे के शीशे को भी तोड़ दिया गया। पुलिस प्रशासन ने काफी प्रयास के बाद करीब 25 मिनट बाद विधायक लोबिन हेम्ब्रम की गाड़ी वहां से आगे बढ़ाई और उनको वहां से निकाला है। इसके अलावा यहाँ पर अगली न्यूज निकल कर आ रही है कि बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि लोकसभा चुनाव प्रबंधन समिति की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण होती है। सभी विभाग के सदस्य सक्रियता से कार्य करें। बूथ जितना सशक्त होगा उतना ही परिणाम ऐतिहासिक होगा। वह गुरुवार को जिला भाजपा कार्यालय में आयोजित भारतीय जनता पार्टी धनबाद लोकसभा चुनाव प्रबंधन समिति तथा लोकसभा कोर समिति की बैठक को संबोधित कर रहे थे। धनबाद लोकसभा के प्रभारी सुरेश प्रसाद साहू की अध्यक्षता में हुई बैठक में बाबूलाल मरांडी ने लोकसभा संचालन समिति के सभी सैंतीस विभागों के सदस्यों का मार्गदर्शन किया। इसके अलावा यहाँ पर अगली न्यूज निकल कर आ रही कि पूर्वी सिंहभूम के जिला मुख्यालय जमशेदपुर के मानगो में फ्लाईओवर का निर्माण गुरुवार से शुरू हो गया है। मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने कार्यस्थल का निरीक्षण किया। इस दौरान उन्होंने आश्वासन दिया है कि तीव्र गति से इस कार्य को पूरा किया जाएगा ताकि मानगो के साथ ही पूरे शहर के लोगों को हर दिन लगने वाले जाम से मुक्ति मिल सके। पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने इस फ्लाईओवर का शिलान्यास किया था। निरीक्षण के दौरान मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा है कि मानगो के लोगों की वर्षों पुरानी मांग जो है उसको पूरा किया गया है। दो सौ बावन करोड़ रुपए की लागत से ईपीसी मोड में फ्लाईओवर को बनाया जाएगा। इसका निर्माण कार्य गुजरात की दिनेश चंद्र अग्रवाल और इब्रा इस्कॉन की ज्वाइंट वेंचर कंपनी करेगी। यह फ्लाईओवर 3.4 किलोमीटर लंबा होगा। फ्लाईओवर का डिजाइन कंपनी ने स्वयं तैयार किया है। मानगो के डिमना रोड और पुरुलिया रोड की तरफ से यहां पर कंपनी के कर्मचारियों और अधिकारियों के लेवलिंग का काम शुरू किया गया है। पथ निर्माण विभाग के इंजीनियरों ने बताया कि 18 माह के अंदर फ्लाईओवर का निर्माण पूरा कर लिया जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर अगली न्यूज निकल कर आ रही कि अमीषा पटेल चेक बाउंस मामले में न्यायिक दंडाधिकारी डीएन शुक्ला की अदालत में गुरुवार को सुनवाई हुई। फिल्म अभिनेत्री अमीषा पटेल कोर्ट में हाजिर नहीं हुई, जिसके बाद अदालत ने समझौते के तहत बने एग्रीमेंट पर हस्ताक्षर के लिए अमीषा पटेल को 9 मार्च को राष्ट्रीय लोक अदालत में उपस्थित होने का आदेश दिया है। शिकायतकर्ता अजय कुमार सिंह की अधिवक्ता विजया लक्ष्मी श्रीवास्तव ने अदालत से कहा है कि अभिनेत्री बार बार समय लेकर अदालत के आदेश की अवहेलना कर रही हैं, उनकी जमानत रद्द की जाए। बता दें कि अजय कुमार सिंह ने अमीषा पटेल के खिलाफ धोखाधड़ी का मामला वर्ष 2018 में दर्ज कराया था। कोर्ट ने मामले में अमीषा पटेल के खिलाफ 7 अप्रैल 2023 को वारंट जारी किया था, जिसके बाद अमीषा ने यहां पर 17 जून को कोर्ट में सरेंडर कर जमानत ली थी। इसके अलावा यहाँ पर अगली न्यूज निकल कर आ रही देवघर से, जहाँ पर जसीडीह इंडस्ट्रियल एरिया में बैटरी बनाने वाली कंपनी एवरेडी फैक्ट्री लगाने को तैयार है। पिछले महीने दिल्ली में गोड्डा सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे के साथ एवरेडी के चेयरमैन मोहित बर्मन व डायरेक्टर अर्जुन लांबा की बैठक हुई थी। इस बैठक में सांसद डॉक्टर दुबे ने यहां पर रोजगार उपलब्ध कराने के लिए देवघर में एवरेडी कंपनी का फैक्ट्री लगाने का प्रस्ताव दिया। कंपनी ने रुचि दिखाई और झारखंड के उद्योग विभाग को पत्र भेजकर जसीडीह में 10 एकड़ भूमि उपलब्ध कराने को अनुरोध किया है। एवरेडी कंपनी के चेयरमैन ने 6 मार्च को झारखंड के उद्योग सचिव को पत्र भेजकर जसीडीह इंडस्ट्रियल एरिया में प्राथमिकता के आधार पर 10 एकड़ भूमि मुहैया कराने का आग्रह किया है। कंपनी ने यहां पर सिंगल विंडो सिस्टम के तहत जमीन मांगी है। इसके अलावा यहां पर अगली न्यूज निकल कर आ रही कि झारखंड में जैक बोर्ड मैट्रिक व इंटर की उत्तर पुस्तिका का मूल्यांकन 9 मार्च से शुरू होगा। राज्य में 67 केंद्रों पर कॉपियों की जांच होगी। मैट्रिक की कॉपियों की जांच के लिए 36 व इंटर के लिए 31 केंद्र बनाए गए हैं। मूल्यांकन को लेकर जैक कार्यालय में भी सभी क्षेत्रीय शिक्षा संयुक्त उप निदेशक, संबंधित जिला के जिला शिक्षा पदाधिकारी व केंद्रीय निदेशक की बैठक हुई है। बैठक में जैक अध्यक्ष डॉक्टर अनिल महतो, उपाध्यक्ष डॉक्टर विनोद सिंह एवं सचिव एसडी तिग्गा समेत अन्य पदाधिकारी भी शामिल हुए। बैठक में परीक्षकों को एक दिन में 50 उत्तर पुस्तिका का मूल्यांकन करने का निर्देश दिया गया है। साथ ही यहाँ पर यह भी बोला गया है कि मूल्यांकन केंद्र में बाहरी एवं अनाधिकृत व्यक्ति का प्रवेश वर्जित रहेगा। मूल्यांकन कार्य सुबह नौ से शाम पाँच बजे तक होगा। परीक्षा को निर्धारित समय से पंद्रह मिनट पूर्व केंद्र पर पहुंचने का निर्देश दिया गया है। मूल्यांकन केंद्रों में केंद्र निदेशक को छोड़कर कोई भी यहाँ पर परीक्षक या कर्मी मोबाइल फोन का उपयोग नहीं करेंगे। मूल्यांकन केंद्रों को वैसी उत्तर पुस्तिका का पैकेट वापस करने को कहा गया है जिसका आवंटन संबंधित केंद्र को नहीं किया गया है। इसके अलावा यहाँ पर अगली न्यूज़ निकल कर आ रही है गुमला से, जहाँ पर गुमला में नए रंग रूप एवं वैज्ञानिक सोच के साथ खुला विज्ञान केंद्र। और अगर यहाँ पर हम लोग थोड़ा सा और डिटेल में जाएं तो जिला प्रशासन के निर्देश पर 16 वर्ष तक के बच्चों के लिए 20 रुपए तक तथा उससे ऊपर के व्यक्तियों के लिए 30 रुपए टिकट दर निर्धारित किया गया है, जिनको वहाँ पर जाना है विज्ञान केंद्र और देखना है वहाँ की चीज़ों को। और यहाँ पर उपायुक्त कर्ण सत्यार्थी के मार्गदर्शन पर जिला परिषद द्वारा हजारीबाग के hidden lamp private limited company के सहयोग से बनाए गए विज्ञान केंद्र में बच्चों को नई तकनीकों, रोबोट डेमो, थ्री प्रिंट व ड्रोन आदि से संबंधित यहाँ जानकारी दी जाएगी। वहीं physics, biology, geography, geology, mathematics आदि से संबंधित प्रदर्शनी यहाँ पर दिखाई जाएगी, जो बच्चों के मन में नई ऊर्जा, जिज्ञासा और रचनात्मक विचारों को उत्पन्न करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगी। विज्ञान केंद्र में स्पेस स्टेशन व यहाँ पर प्लेनेटेरियम डोम के अनुभव लिए जा सकते हैं, जिसके लिए अतिरिक्त शुल्क यहाँ पर देना पड़ेगा। विज्ञान केंद्र मंगलवार से लेकर रविवार तक पूर्वाह्न साढ़े दस बजे से लेकर अपराह्न यानी कि शाम को साढ़े पाँच बजे तक खुला रहेगा और हर सोमवार को विज्ञान केंद्र को बंद रखा जाएगा। तो यहाँ पर जिस तरीके से प्राइसिंग बोली गई है कि 16 साल तक के बच्चों के लिए बीस रुपए और उससे ऊपर के जो एज के लोग हैं उनके लिए तीस रुपए का टिकट यहाँ पर रखा गया है विज्ञान केंद्र के लिए, वो भी गुमला में। तो इसको लेकर आपकी क्या राय है, आपके क्या विचार हैं, आप मुझे कमेंट में जरूर बताना। इसके अलावा यहाँ पर अगली न्यूज निकल कर आ रही देवघर से, जहाँ पर महाशिवरात्रि पर बिजली विभाग 24 घंटे निर्बाध विद्युत आपूर्ति रखेगा। यह जानकारी विद्युत अधीक्षण अभियंता कृष्ण कुमार ने दी है। उन्होंने बताया कि देवघर में महाशिवरात्रि पर बिजली की आवश्यकताओं की जानकारी विद्युत मुख्यालय को पहले ही दे दी गई है, ताकि बिना लोड शेडिंग के बिजली जो है वो उपलब्ध कराई जा सके। इधर बिजली विभाग की टीम ने कार्यपालक अभियंता नीरज आनंद के नेतृत्व में शिव बारात रूट का जायजा लिया। सभा चौक पर कुछ तारों को हटाने का निर्देश देने के साथ टावर चौक के समीप स्थापित ट्रांसफार्मर में लगे तार को ऊंचा कराया गया। इसके अलावा यहाँ पर अगली न्यूज निकल कर आ रही कि 1932 खतियान आधारित स्थानीय नीति, सरना धर्म कोड और एसटी एससी ओबीसी आरक्षण मामले को लेकर झुम्मू अपने सहयोगी इंडिया गठबंधन के प्रतिनिधिमंडल के साथ राष्ट्रपति से मिलना चाहता है।
झामुमो के महासचिव विनोद कुमार पांडे ने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से मिलने के लिए समय की मांग करते हुए पत्र लिखा है। उन्होंने लिखा है कि झारखंड के 50 सदस्यीय प्रतिनिधि मंडल, जिसमें सांसद व विधायक भी होंगे, इस मुद्दे को लेकर राष्ट्रपति से मिलना चाहते हैं। श्री पांडे ने कहा है कि राष्ट्रपति से मुलाकात के क्रम में उन्हें मांगों से संबंधित ज्ञापन भी सौंपा जाएगा। इन मांगों में 1932 खतियान आधारित स्थानीय नीति, सरना धर्म कोड और एसटी एससी ओबीसी आरक्षण के मुद्दे शामिल होंगे। उन्होंने कहा है कि राष्ट्रपति से यथाशीघ्र समय देने का आग्रह किया गया है। इसके अलावा यहाँ पर अगली न्यूज़ निकल कर आ रही कि वीवी में असिस्टेंट प्रोफेसर और पीएचडी प्रवेश परीक्षा के लिए राज्य में 17 वर्ष बाद झारखंड पात्रता परीक्षा जेट का यहाँ पर आयोजन मई या फिर जून 2024 में किया जाएगा। झारखंड लोक सेवा आयोग ने इस आशय की सूचना गुरुवार गुरुवार को जारी कर दी है। आयोग ने स्पष्ट किया है कि इसके लिए आवेदन भरने के लिए विस्तृत सूचना शीघ्र ही आयोग की वेबसाइट पर उपलब्ध करा दिया जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर अगली न्यूज निकल कर आ रही है बोकारो से, जहाँ पर भंडरी द रेलवे स्टेशन के समीप गुड्स ट्रेन की चपेट में आने से पैसेंजर ट्रेन में फेरी करने वाला रणधीर महतो उर्फ झारखंडी, जिनकी उम्र 60 वर्ष बताई जा रही है, उनकी मौत हो गई है। घटना गुरुवार की रात की लगभग 8 बजे की बताई जा रही है। रणधीर लोकल पैसेंजर ट्रेन से फेरी कर यहां पर भंडरी द में उतरा और रेलवे ट्रैक पार कर रहा था। इसी दौरान तारमी रेलवे साइडिंग की एक गुड्स ट्रेन वजन कराने के लिए बैग से आ रही थी। गुड्स ट्रेन के पीछे लाइट नहीं रहने के कारण अंधेरे में वह देख नहीं सका और उसकी चपेट में आ गया, जिसके बाद घटनास्थल पर ही उसकी मौत हो गई। इसके अलावा यहाँ पर अगली न्यूज निकल कर आ रही है कि मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने गुरुवार को मानगो के बालीगुमा में 67 करोड़ की लागत से बनने वाली झारखंड सरकार के मेधा डेयरी प्लांट का शिलान्यास किया। वहीं गंजिया बराज में छह सौ चौरासी करोड़ रुपए की चौरासी विकास योजनाओं का शिलान्यास उद्घाटन भी किया। इसमें 328 करोड़ की लागत से 73 योजनाओं का शिलान्यास और करीब तीन सौ छप्पन करोड़ से तैयार 11 योजनाओं का उद्घाटन भी किया। इस मौके पर यहाँ पर सीएम सोरेन ने कहा है कि भाजपा की डबल इंजन सरकार ने झारखंड में लंबे समय तक राज किया, लेकिन जनोपयोगी योजनाओं को धरातल पर लाने में उसने कुछ भी काम किया नहीं। कोल्हान की धरती पर भाजपा एक भी विधानसभा सीट पर काबिज नहीं हो पाई। और इसके अलावा उन्होंने ये भी अपील किया है कि आगामी लोकसभा और विधानसभा चुनाव में जनता फिर से भाजपा को बेदखल करने का काम करे। इसके अलावा यहाँ पर अगली न्यूज निकल कर आ रही है धनबाद से, जहाँ पर बराकर नदी पर बेरगांव बरबेंदिया घाट के बीच दो सौ तिरसठ करोड़ रुपए की लागत से बनने वाली बरबेंदिया पुल का शिलान्यास मुख्यमंत्री चंपई सोरेन 9 मार्च को करेंगे। शिलान्यास कार्यक्रम जामताड़ा जिले के बेरगांव श्यामपुर घाट के पास होगा। निर्माण की मंजूरी कैबिनेट से पूर्व में ही मिल चुकी है। यह पुल धनबाद और जामताड़ा को जोड़ेगा। इससे न सिर्फ संथाल क्षेत्र की जो दूरी है वो कम होगी, बल्कि संथाल से धनबाद, बोकारो और रांची की दूरी भी कम होगी। बताते चले कि वर्ष 2009 की तेज बारिश में निर्माणाधीन पुल के कुछ पिलर ध्वस्त हो गए थे। तब से निर्माण बंद है। क्षतिग्रस्त पुल को पुनः बनाने या इसकी जगह नई पुल के निर्माण के लिए यहाँ कई बार आंदोलन भी हो चुका है। तो ये थी आज की बड़ी और प्रमुख खबरें और मैं उम्मीद करता हूँ कि आपकी रात्रि शुभ हो। जोहार।